पिछले दिनों सेंट्रल जेल में कैदियों को गांजा और अन्य सुविधाएं प्रदान करने वाले रैकेट में पुलिस ने एक और कांस्टेबल को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि जेल के अंदर पूरा रैकेट ही चल रहा था और अब इस मामले में पकड़े गए आरोपियों की संख्या छह हो गई है और जल्द ही अपराधी निषेध वासनिक और वैभव दांडेकर की भी गिरफ्तारी हो सकती है। nagpur शहर में कैदियों को गांजा पहुंचाने के मामले में बीती रात एक और कांस्टेबल गिरफ्तार हो गया है। आपको बता दें कि बुधवार को ही सेंट्रल जेल में बंदियों को गांजा सप्लाई करने के आरोप में पुलिस ने अजिंक्य राठौड़ और प्रशांत राठौड़ नामक कांस्टेबल को गिरफ्तार किया था। इसके अलावा श्रीकांत थोरात, गोपी उर्फ गोपाल पराडे और राहुल मेंटेकर नामक अपराधी की भी गिरफ्तारी हो चुकी है। गोपाल और राहुल हिस्ट्री शीटर है। लगभग छह महीने तक दोनों जेल में अपराधी निषेध वासनिक और वैभव तांडेकर के साथ रहे। इसी बीच उनकी अच्छी दोस्ती हो गई थी। जमानत पर जेल से रिहा होने के बाद तीनों ने निषेध के लिए काम करना शुरू कर दिया। सिम कार्ड फर्जी दस्तावेजों के जरिए खरीदा गया था। इस मामले में सेंट्रल जेल के बाबा यानी कि वार्डन, कैदी और वॉशिंग सेंटर के पास फल की दुकान चलाने वाले युवक की भूमिका भी सामने आई थी, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। अब देखना ये होगा कि कैदियों को गांजा पहुंचाने के मामले में और कितने लोग लिप्त हैं। फिलहाल इस कांस्टेबल के लिए पुलिस ने 7 दिसंबर तक उसे अपने रिमांड पर रखा है। INBCN NEWS के लिए वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।